Hello everyone, welcome to science and fun. तो मेरे प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने देखा होगा कि मैं आप लोगों को eye flu के सिम्टम्स एंड क्योर एंड उसके प्रिवेंशंस के बारे में बता रही हूँ। आजकल conjunctivitis बहुत ही रैपिडली स्प्रेड हो रहा है, स्पेशली बच्चों में, स्कूल गोइंग बच्चों में। तो मैंने सोचा एक डेडिकेटेड वीडियो इस पर भी बना लेती हूँ कि अगर आपके घर कोई स्कूल गोइंग बच्चा है या फिर छोटे-छोटे बच्चे हैं तो उनको आप किस तरीके से बचा सकते हो इस इन्फेक्शन को होने से। तो सबसे पहले हम सबसे छोटे वाले कैटेगरी की बात करते हैं, कमिंग टू द इन्फेंट्स। अगर आपके घर में इन्फेंट्स हैं तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि किसी भी तरह के बाहर के गेस्ट वगैरह जब वो आए तो वो बच्चा आपके घर के अंदर हो और वो थोड़ा सा सोशल डिस्टेंस उसके साथ मेंटेन रखे। प्लस जब भी सुबह छः बजे से लेके आठ बजे की जो धूप होती है ना, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है and sun is a source of natural energy also, तो ये बैक्टीरियाज और वायरसेस को किल भी करता है। आप कोशिश कीजिए थोड़ा सा अमाउंट ऑफ सनलाइट अपने बच्चे को देने की कोशिश कीजिए, जिससे उसकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी एंड अगर थोड़े बहुत वायरसेस बैक्टीरियाज अगर वो एनकाउंटर कर भी रहा होगा तो वो भी किल हो जाएंगे। प्लस अगर उन बच्चों को थोड़े बहुत भी सिम्टम्स आपको नज़र आ रहे हैं ना, बहुत थोड़े बहुत, अगर आपको लग रहा है कि बच्चा बार-बार हाथ आंख में डाल रहा है तो मे बी उसे इचिंग हो रही होगी और वो बता नहीं पा रहा होगा। जितनी जल्दी हो सके डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए एंड उसके लिए प्रॉपर प्रिकॉशन लीजिए। प्लस उनके बॉडी को हमेशा क्लीन रखिए, डिटॉल वगैरह से हमेशा उसे साफ़ सुथरा रखिए, हमेशा हाइजीन मेंटेन करके रखिए। उनके कपड़े, उनके यूज़ करने वाले बॉटल्स, उनके खिलौने, सब कुछ प्रॉपरली सैनिटाइज्ड होने चाहिए। ये हो गई बहुत ही छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने इन्फेंट्स की बात। कमिंग टू दोज चिल्ड्रन जो अभी स्कूल जा रहे हैं, one class, class second, third class, इस तरह से बच्चे जो हैं, तो इनको आप ज़्यादा से ज़्यादा हाइजीनिक प्रैक्टिसेस सिखा सकते हो, क्योंकि ये जो एज होती है बहुत ही टेंडर एज में जब आप उनको कुछ सिखाते हो तो उनके दिमाग में वो चीज़ हो बैठ जाती है and they start to follow you because they think you are their ideal, right. तो आप उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा हाइजीनिक प्रैक्टिसेस के बारे में समझाओ, उन्हें बताओ कि अगर आपके, अ, बेटा, अगर आपकी क्लास में कोई ऐसा बच्चा है जिसको ये ऑलरेडी हो रखा है तो then just try to maintain some distance for few days जब तक वो ठीक नहीं हो जाता, एंड उसे टीचर को भी कंप्लेन करो कि उसे नहीं आना चाहिए स्कूल में एंड ऑल दैट। ये सारी चीज़ें आप अपने बच्चों को सिखा सकते हो। थोड़े से और ओल्डर जितने भी बच्चे हैं जो क्लास फिफ्थ से लेके क्लास टेंथ, इलेवेंथ, इलेवेंथ ट्वेल्थ के तो बच्चे मतलब आसानी से ये सारी चीज़ें समझते हैं and they just keep everything in place. But थोड़े से जो छोटे और मिडिल स्कूल एज वाले जो बच्चे होते हैं ना, वो बहुत शैतान होते हैं एंड उनको संभालना बहुत मुश्किल होता है, वो बात भी नहीं सुनते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकते हो कि उन्हें समझाओ। बहुत सारे स्कूल्स अब शट डाउन हो रहे हैं conjunctivitis के राइजिंग केसेस को लेकर और उनकी पढ़ाई ऑनलाइन ही हो रही है घर पे। तो इट विल बी बेटर कि अगर स्कूल शट डाउन हो चुके हैं तो उनको शाम को खेलने के लिए बाहर थोड़ा सा कम भेजें या फ्रीक्वेंटली ना भेजें, थोड़े कम टाइम के लिए ही भेजें, या फिर एंगेज करें कि आप खुद अपने बच्चों के साथ थोड़ा बहुत एंटरटेनमेंट, थोड़ा बहुत खेलना कूदना कर रहे हो। इससे आप दोनों के बीच की अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ेगी एंड वो थोड़ा सा सेफ भी रहेगा बाकी बच्चों से, मान लो किसी को अगर इन्फेक्शन हुआ होगा तो। तो ये हम कुछ प्रैक्टिसेस फॉलो कर सकते हैं। एंड अगर कोई भी सिम्टम नज़र आ रही है, अगर इचिनेस भी अगर थोड़ी सी भी स्टार्ट हो रही है और उस इचिनेस की वजह से रेडनेस हो रही है आईज में, भले एक ही आंख में हो रही हो, दूसरी आंखों में ना हो रही हो, तो भी आप जल्द से जल्द एक डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए। They will give you a prescribed eye drop और the medicine to kill those bacteria और वायरसेस। सो बहुत जल्दी वो ठीक हो जाएंगे। एंड ऐसा कुछ नहीं है कि उसको देखने से बीमारी फैल जाती है। तो प्लीज़ इस तरह का बिहेवियर थोड़ा सा कम फॉलो करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आप किसी को भी इस तरह से बिहेव करते हो ना किसी के साथ कि अरे मत देखो मुझे, तुम्हारे वजह से मुझे हो जाएगा, ऐसा होता नहीं है। This is totally wrong. ये सोसाइटी uh, में रहने के लिए भी ये सही तरीका नहीं है, किसी को डील करने के लिए, किसी के साथ बिहेव करने के लिए। Just try to maintain some kind of distance. अपने हाथों को जितना ज़्यादा आप साफ और हाइजेनिक रखोगे, जितना ज़्यादा आप अपने हाथों को सैनिटाइज रखोगे, उतना ही ज़्यादा आप बच के रह पाओगे, because this kind of infection is eye to hand infection. जिसे ये इन्फेक्शन हो रखा है वो थोड़ा बहुत तो अपने आँखों को टच करेगा ही, तो वो जिस चीज़ को टच कर रहा है ना उसे आप टच मत करो, या फिर उसे उसके हाथों को आप टच कर रहे हो तो आप अपने हाथों को हमेशा क्लीन रखने के बाद ही अपनी आईज को टच करो। दैट्स इट, बस इतना सा ही करना है and you are good to go. Don't worry, don't stress about the eye flu. ये इट्स जस्ट अ फ्लू। अगर आप प्रॉपर प्रिवेंशन यूज कर रहे हो, प्रॉपर प्रिकॉशंस यूज कर रहे हो, कुछ नहीं होगा। थोड़ी बहुत अगर सिम्टम्स आ भी रही है, इमीडिएटली कंसल्ट कीजिए डॉक्टर से and you will be totally fine. So take care everyone, thank you so much. I hope this video helps you.